घर के नॉर्मल साफ़ सफ़ाई के कामों के साथ मैं ये ड्रिंक पीती हूँ खाली पेट।
अब देखिए इसमें हम क्या क्या ऐड करेंगे। गैस को मैंने ऑन कर दिया है।
इस ड्रिंक को पीने से मैंने एक महीने में अपना लगभग 10 केजी वज़न कम किया है। ड्रिंक पीने के साथ साथ आपको हल्की फुल्की एक्सरसाइज करनी है। एक्सरसाइज नहीं कर सकते हैं तो आप वॉक कर सकते हो या फिर घर के कामों से ही खुद को एक्टिव रख सकते हो। तो किस तरह से इस ड्रिंक को बनाना है चलिए देख लेते हैं। बाकी पीने का तरीका भी मैं आगे बता रही हूँ। एक बर्तन ले लीजिए चाय जिसमें आप बनाते हो। गिलास में आपने क्वांटिटी देख ली पानी की, मतलब पूरा आपको फुल नहीं करना है गिलास को, थोड़ा कम रखिएगा। और फिर इसे चाय वाले बर्तन में डाल करके चढ़ा दीजिए गैस के ऊपर। ये गर्म हो रहा है, तब तक आप सारी चीज़ों को ऐड करते चलिए। सबसे पहले हम ऐड करेंगे जीरा। जैसा कि आपने देखा कि क्वांटिटी आपको वन फोर्थ टी स्पून के जितना जीरा लेना है, ज़्यादा मत लीजिएगा क्योंकि गर्म तासीर का होता है, आजकल गर्मियाँ भी चल रही हैं, तो उसी हिसाब से आपने क्वांटिटी लेनी है। और जीरा जो है ना बहुत फ़ायदेमंद है, ये आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने का भी काम करता है और आपके वेट को लूज़ करने के लिए सबसे पावरफुल इंग्रेडिएंट है। इसमें calcium, vitamin A, vitamin B twelve, antioxidants, iron, vitamin E, magnesium, ये सारे पोषक तत्व तो भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि ना सिर्फ वेट को ही लूज़ करने में हेल्पफुल हैं, बल्कि आपकी ओवरऑल स्किन के लिए, आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए, आपके बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। रेगुलरली अगर आप चाय की जगह ये ड्रिंक पीना शुरू कर देते हो तो आप कुछ ही दिनों में कुछ ही दिनों में देखोगे कि आपकी स्किन जो है ना बहुत ही ग्लो करना शुरू कर गई है, बाल आपके अच्छे हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं, साथ ही साथ आपका इम्यून सिस्टम भी इससे बढ़ता है और वेट तो लूज़ होगा ही होगा। तो क्वांटिटी आपने देख ली, इस तरह से आपने वन फोर्थ टी स्पून के जितना इसमें जीरा ऐड कर लेना है। मैं फिर से बोल रही हूँ कि ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लेनी है, जितना मैं ले रही हूँ उतनी उतनी ही क्वांटिटी आपको लेनी है। अच्छा, इसके बाद सेकंड जो चीज़ है वो मैं ले रही हूँ मीठी सौंफ। मीठी सौंफ ये ठंडी तासीर की होती है। जो भी चीज़ें मैं ले रही हूँ ना तो ये एक दूसरे को बैलेंस करेंगी, तो इसलिए आपने जो जो चीज़ें मैं ले रही हूँ वो सब आपको इसी क्वांटिटी में और इसी तरह से लेनी है। सौंफ की बात करें तो सौंफ के खाने के भी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत सारे लाभ हैं। सौंफ को अगर आप गर्मियों के मौसम में मिश्री के साथ खाते हो तो एक तो आपको एसिडिटी में राहत मिलती है, खाना पचाने में ये मदद करती है, एक माउथ फ्रेशनर की तरह भी हम इसे इस्तेमाल करते हैं और सौंफ का पानी जो है ना वेट को लूज़ करने में बहुत हेल्पफुल होता है।
तो जिन लोगों को बार बार प्यास लगती है ना तो वो भी सौंफ और मिश्री का ये मिश्रण खा सकते हैं। बाकी आँखों की रोशनी भी बढ़ती है सौंफ खाने से। तो ये आपको, ये भी बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है, जितना आप देख रहे हो, वन फोर्थ टी स्पून ही मैं ले रही हूँ। दो चार दाने अगर ज़्यादा भी होंगे तो भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसके बहुत बेनिफिट हैं और ये गर्मियों के मौसम के लिए भी अच्छी है। अब नेक्स्ट मैं ले रही हूँ, ये है काली मिर्च। काली मिर्च के भी बहुत फ़ायदे हैं। एक तो ये आपके ब्लड को प्योर करने का काम करता है। साथ ही साथ ये जैसे हमें गले के रोग हो जाते हैं, कफ वगैरह, जुकाम, खांसी, मौसम चाहे कोई भी हो, लेकिन इस तरह की ये जो बीमारियाँ हैं ना, ये हमें हो ही जाती है। मतलब आजकल हम ठंडा पानी पीते हैं तो गला बैठ जाता है तो उन सारी समस्याओं के लिए भी फ़ायदेमंद है। और जैसा आप क्वांटिटी देख रहे हो, देखिए, तीन से चार या चार से पाँच, उससे ऊपर आपको नहीं लेनी है। एक बारी के लिए तीन काली मिर्चें काफ़ी रहती हैं, बाकी आपने देख लिया, इतनी करी आपको लेनी है। बहुत इसके बेनिफिट हैं आपकी पेट के रोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद। इसके बाद ये जो आप देख रहे हो, ये है अजवाइन। और अजवाइन के बारे में तो आप जानते ही हैं, जिन लोगों को पाचन संबंधी किसी भी तरह की प्रॉब्लम होती है ना तो अजवाइन का पानी उनको डेली पीना चाहिए। तो ये भी वन फोर्थ टीस्पून ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेनी है। एक दो दाने भी कम बेशक हो जाएँ तो चलेगा, क्योंकि ये भी गर्म तासीर की होती है। और इसमें भी बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। देखिए, हमारे जित, जितनी भी बीमारियाँ हैं ना, वो सब पेट से ही शुरू होती है। अगर आपका पाचन तंत्र दुरुस्त है, खाना सही से पच रहा है तो आपको किसी भी तरह की बीमारियाँ नहीं होती हैं। आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग बनता है, मेटाबॉलिज्म रेट बूस्ट होता है। अगर मेटाबॉलिज्म रेट बूस्ट होगा तो आपका जल्दी जल्दी वेट लूज़ होगा। तो बहुत फ़ायदेमंद है अजवाइन। तो जैसा आपने देख लिया क्वांटिटी उतनी कर लेनी है। एंड इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं, ये है दालचीनी। दालचीनी बहुत फ़ायदेमंद है जो लोग वेट लूज़ करना चाहते हैं सच में। तो डेली उनको दालचीनी अगर आप इस तरह से ड्रिंक में नहीं ले रहे हो तो आप चुटकी भर अपने सलाद के ऊपर भी अगर स्प्रिंकल करते हो तब भी इसके बहुत फ़ायदे आपको देखने को मिलेंगे। ये एक फ़ैट कटर का काम करती है। तो दालचीनी आपको लेनी है। बाकी देखिए, आप चाहें तो जो ड्राई फॉर्म में मिलती है ना तो वो भी ले सकते हो, स्टिक जैसी। तो एक छोटा टुकड़ा आप लेंगे। बाकी यहाँ पे आपने दो चुटकी लेनी है, उससे ऊपर बिल्कुल भी नहीं लेनी है। स्पून में आपको बेशक थोड़ी ज़्यादा दिख रही होगी, लेकिन ज़्यादा नहीं है। ये माप के आपको चुटकी से उठानी है, दो चुटकी ही लेनी है, इससे ऊपर ना लें, क्योंकि ये भी गर्म तासीर की होती है। और दो चुटकी हम इसमें अब ऐड कर लेंगे।
सारी चीज़ें, देखिए अभी इसमें हम और चीज़ें भी ऐड करेंगे, लेकिन अभी नहीं, जो बॉईल करनी है वो हम अभी बॉईल कर रहे हैं। बाकी जो बॉईल करने के बाद डालनी है वो हम बाद में आगे मैं आपको बताती हूँ। तो ये सारी चीज़ें ऐड करने के बाद आपको इस पर अगर आप पहले ऐड कर रहे हैं मतलब गैस पे चढ़ाने से पहले तो तब भी सही है। बाकी अगर आपने गैस को ऑन करके थोड़ा फ्लेम को लो करके एक एक करके चीज़ें ऐड कर रहे हो तो वैसे भी चलेगा। मेरे को आपको तब लग रहा है क्योंकि मैं देखो आपको एक एक चीज़ के फ़ायदे बता रही हूँ एक एक चीज़, सारी चीज़ें मतलब बता के कर रही हूँ, तब आपको थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस लग रहा है। अदरवाइज़ आप फटाफट डालोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप गैस को ऑन करके उस तरह से भी ऐड कर सकते हो। अब आप इसे अच्छी तरह से बॉईल होने दीजिए, लगभग पाँच कर मिनट में आप बढ़िया तरह से इसे बॉईल कर लोगे। बॉईल करने के बाद जैसा आपने देखा था गिलास की क्वांटिटी जब हमने लिया था तो गिलास लगभग भरा था, थोड़ा कम था, लेकिन अभी आप देख सकते हो कि गिलास में अब इसकी क्वांटिटी हाफ से भी थोड़ा कम ही रह गई है। तो इसलिए मैंने आपको बताया कि थोड़ा आपने इसको दो तीन बार बॉईल करना है। अब इसमें देखिए हम क्या ऐड करेंगे। ये है मेरे हाथ में शहद। शहद जब आप ऐड करोगे तो आपने ध्यान देना है कि प्योर होना चाहिए। अगर शुगर एडेड शहद आप ऐड करते हो तो फ़ायदे की जगह नुकसान भी हो सकते हैं, इसलिए ध्यान से। अगर नहीं है आपके पास प्योर शहद तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। शहद एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और एक आपकी इस ड्रिंक को टेस्ट भी देगा और इसके वेट लॉस के लिए बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसके बाद ये आधा कटा हुआ नींबू ले रही हूँ मैं। नींबू का रस आपको इसमें आधा कटा हुआ नींबू का रस निचोड़ देना है। नींबू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होती है और जैसा मैंने आपको बताया कि गर्म तासीर की चीज़ें भी हमने यूज़ की हैं, तो अब ये ड्रिंक मिक्स हो गया, मतलब एक तरह से बैलेंस हो गई सारी चीज़ें। तो इसलिए आपको एक भी चीज़ स्किप नहीं करनी है। बहुत ज़बरदस्त ये ड्रिंक है। आपको इसे कब कब पीना है? आपको इसे दो टाइम पीना है। एक तो मॉर्निंग में उठते खाली पेट आपको इसे पीना है। अगर आप गुनगुना पानी पीने के हैबिचुअल हो तो आप गुनगुना गुनगुना पानी पी लीजिए, उसके बाद आप इसे पी सकते हो। जैसे हम चाय पीते हैं उसी तरह से आपको बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं पीना है और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं पीना है। लिक्विड फॉर्म आप इसे पी सकते हो, सिप सिप करके आपको इसे पीना है। बाकी रात को आपको इसे डिनर ख़त्म करने के आधा घंटा बाद पीना है।